हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं M O M. Guys, Facebook marketing के इस फर्स्ट वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप फेसबुक पर, अगर आपका अकाउंट नहीं है ऑलरेडी, तो कैसे आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और अकाउंट क्रिएट करने के बाद कैसे आप उसकी जो बेसिक सेटिंग्स हैं उनको सेटअप कर सकते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी अपना facebook account है तो आप इस वीडियो का जो फर्स्ट हाफ है उसको स्किप कर सकते हैं और सेकेंड हाफ पर जंप कर सकते हैं। जो टाइम स्टैम्प है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और सीखते हैं कि कैसे आप अपना facebook account क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जाना है फेसबुक की website पर, तो आपको टाइप करना है फेसबुक। फेसबुक को टाइप करके जो फर्स्ट लिंक आएगा फेसबुक लॉगिन और साइन अप, उस पर आपको क्लिक करना है। देखिए दोस्तों, मैं बिल्कुल बेसिक से सिखा रहा हूँ, तो किसी को अगर बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो भी वो digital marketing इजीली सीख सकता है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है क्रिएट न्यू अकाउंट पर, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम सरनेम देना है। तो फॉर एग्जाम्पल हम देते हैं यहाँ पर first name Rahul, surname Singhal, mobile number या फिर ईमेल आईडी आप डाल सकते हो, तो मोबाइल नंबर डालेंगे। तो ये हमने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है और एक पासवर्ड हमें सेट करना है। तो यहाँ से जल्दी से हम लोग पासवर्ड को सेट कर लेते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी पासवर्ड रख सकते हैं, बट प्लीज़ मेक श्योर कीजिए कि जो पासवर्ड है वो थोड़ा स्ट्रांग हो। इसका मतलब उसमें आपके जो रैंडम होता है, जैसे वन टू थ्री पासवर्ड रख दिया या वन टू थ्री फोर फाइव रख दिया, वो मत रखिएगा, क्योंकि वो बहुत ही ईजिली डिटेक्ट हो सकता है और आपका अकाउंट हैक भी हो सकता है। तो ये चीज़ें आप मत कीजिएगा, थोड़ा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखिएगा। डेट ऑफ बर्थ जो है वो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी है, तो डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसको डालिए। और डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ पर जो भी मैं अभी रैंडमली कोई भी डेट ऑफ बर्थ डाल दे रहा हूँ, जिससे मेरा जो एज है बस वो दिख जाए, ठीक है। रैंडमली हमने डाल दिया। जेंडर जो है वो चूज़ कीजिए और उसके बाद साइन अप पर क्लिक कर दीजिए। साइन अप पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, जो नेक्स्ट स्क्रीन आपके सामने आएगी वहाँ पर आपसे कुछ वेरिफिकेशन मांगा जा सकता है। वेरिफिकेशन जो आपने या तो मोबाइल नंबर डाला है तो मोबाइल पर वेरिफिकेशन जाएगा, और अगर आपने ईमेल आईडी डाला है तो ईमेल पर वेरिफिकेशन जाएगा। और यहाँ पर आपने जो नंबर डाला है उस नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको डालना है। तो हम भी ओटीपी फटाफट से देख लेते हैं कि क्या आया है हमारे मोबाइल नंबर पर, और उसी को हम लोग यहाँ पर एंटर करेंगे। तो ओटीपी है सेवन थ्री फोर टू सिक्स, ये ओटीपी है, इसको हम कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो अकाउंट है वो कंफर्म हो गया है और इसके बाद अब हम क्लिक करते हैं ओके पर। ओके पर क्लिक करने के बाद अब हम ये जो नंबर हमने डाला है हम हमारे केस में और जो पासवर्ड सेट किया ये हमारा लॉगिन आईडी और पासवर्ड बन चुका है। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी ईमेल आईडी डालें और पासवर्ड डालें वो ध्यान रखिएगा, क्योंकि वही उसी से आपको लॉगिन करना है। अब यहाँ पर आपको कुछ ऐड फ्रेंड्स को you know request भेजने के लिए यानी फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजने के लिए ऑप्शन दिया जाएगा। अगर आप इनको नहीं जानते हैं तो अभी के लिए आप इनको स्किप कर सकते हैं, बाद में भी आप फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। तो इसको नेक्स्ट कर दीजिए।
तो यहाँ पर आपका अकाउंट क्रिएट हो गया है और हम आ गए हैं फेसबुक के अंदर। तो यहाँ पर आप देखिएगा कुछ आपसे पूछ रहा है welcome to Facebook Rahul, update your profile picture, वो हम बाद में कर सकते हैं। आपको आना है लेफ्ट हैंड साइड में जहाँ पर आपका नाम लिखा हुआ है उस पर क्लिक करना है। ये आपकी प्रोफाइल है, ये आपकी प्रोफाइल है। यहाँ पर आपको कवर फोटो, बैनर इमेज और प्रोफाइल पिक्चर बहुत सारी चीज़ें डालनी होगी, वो हम धीरे धीरे सीखेंगे। अभी जो आ, कुछ सेटिंग्स हमें करनी है वो है आपके प्रोफाइल के अंदर। तो इसके लिए राइट साइड टॉप पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करके सेटिंग्स पर चले जाइए। कुछ सेटिंग्स हम कर रहे हैं बेसिक, जिससे आपका जो अकाउंट है वो सिक्योर रहेगा। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में सिक्योरिटी एंड लॉगिन जो है उसको क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अभी आपको क्या है, change password, save your login info. आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है two factor authentication. इसका मतलब ये है कि अगर आपका आईडी पासवर्ड किसी और के पास चला भी गया तो भी जब वो लॉगिन करने की कोशिश करेगा तो पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन आएगा, अगर आप उसे अप्रूव करते हैं तो ही वो लॉगिन कर पाएगा। तो इससे आपका जो अकाउंट है वो सिक्योर हो जाएगा। तो यहाँ पर यूज़ टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, इसको हम एडिट करते हैं और एडिट करने के बाद अब देखते हैं कि हम कैसे लेना चाहेंगे। तो हेल्प प्रोटेक्ट योर अकाउंट, यहाँ पर तीन ऑप्शन है। एक, या तो ऑथेंटिकेशन ऐप यूज़ कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज के थ्रू आप ओटीपी ले सकते हैं, या फिर कोई सिक्योरिटी की आप पहले से याद रख सकते हैं। सबसे ईजी ऑप्शन है टेक्स्ट मैसेज, हर बार एक ओटीपी आ जाएगा। तो यूज़ टेक्स्ट मैसेज, इस पर क्लिक कर दीजिए। नंबर आप अपना वेरीफाई कर लीजिए। वेरीफाई करने के बाद कंटिन्यू, और कंटिन्यू करने के बाद आपका जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था वो आपको दोबारा डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप अपना पासवर्ड दोबारा डालिए और इसको सबमिट कर दीजिए। तो जो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का फंडा है वो ऑन हो जाएगा। बस एक ओटीपी भेजेगा ये eight six three zero eight seven. ये हमने ओटीपी डाल दिया है और ओटीपी डालने के साथ ही हमारा जो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है वो ऑन हो चुका है। इसको हम यहाँ से डन कर देते हैं। तो एक स्टेप हमने एक स्टेप हमने कर लिया है हमारे अकाउंट को सिक्योर करने के लिए। कुछ और चीज़ें भी हैं जो हम देख लेते हैं। उसके बाद है ऑथराइज्ड लॉगिन। इसका मतलब ये है कि अभी आपके जो अकाउंट है वो कितने डिवाइसेस पर लॉगिन है वो यहाँ से आप देख सकते हैं। और अगर कोई आपको ऐसा डिवाइस लगे जो आपने लॉगिन नहीं किया है जिस पर, वो आप यहाँ से ब्लॉक कर सकते हैं, उसको रिमूव कर सकते हैं ताकि आपका जो अकाउंट है वो सिक्योर रहेगा। इसके अलावा get alerts about unrecognised logins, इसका मतलब है कि अगर आपने लॉगिन नहीं किया है, किसी अननोन पर्सन ने किया है, तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। इसको एडिट कीजिए और इसके बाद डोंट गेट की जगह गेट नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए, बिकॉज हर बार आपको पता होना चाहिए कि क्या कोई अदर पर्सन, अननोन पर्सन तो आपका अकाउंट लॉगिन नहीं कर रहा है। तो इसके लिए नोटिफिकेशन आना ज़रूरी है। और यहाँ पर आप सेव चेंजेस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर सेव चेंजेस पर क्लिक करने के बाद इसको क्लोज कर दीजिए। और इसके बाद अब आप यहाँ पर एक और चीज़ देखेंगे, choose three to five friends to contact if you are logged out. इसका मतलब है कई बार आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं, उसको रिकवर नहीं कर पाते, उस केस में आप अपने जो कॉन्टैक्ट्स हैं उनको, उनके थ्रू, उनकी हेल्प से ये चीज़ कर सकते हैं। बट ये मैं कभी और एक नई वीडियो में कवर करूँगा।
तो गाइज़ ये कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हैं जिनको आपको सबसे पहले करना है और जिनके पास ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है, अगर आपने सेटिंग्स अभी तक ऑन नहीं की है तो कर लो, अदरवाइज आपके अकाउंट का हैक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, या इनकेस कभी आप पासवर्ड भूल गए तो आप अपना पासवर्ड ईजिली रिकवर नहीं कर पाएंगे। एक चीज़ और देख लेते हैं, वापस आते हैं हम अपने प्रोफाइल पर। तो यहाँ पर आपको सिर्फ अब दो चीज़ें करनी है, आपका एक प्रोफाइल इमेज लगाना है, पिक्चर लगानी है और एक कवर इमेज लगानी है, जो बहुत ईजी है। आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करना है, ऐड फोटो पर क्लिक करना है, अपलोड फोटो करनी है और अभी के लिए मैं कोई भी एक फ़ोटो लगा देता हूँ, मेरा कोई यूट्यूब का थंबनेल है वो मैं लगा देता हूँ, सो दैट अभी के लिए वो काम चल जाएगा। कुछ इस तरह से इसको ओपन कर देते हैं, पर आपको अपनी ओरिजिनल इमेज ही लगानी है यहाँ पर, मैं सिर्फ अभी आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह से थोड़ा इनलार्ज कर देते हैं यहाँ पर, तो ये मेरी ओरिजिनल इमेज ही है, ठीक है। तो आपको कोई डमी इमेज नहीं लगानी है, बिकॉज आजकल फेसबुक की जो गाइडलाइंस है, पॉलिसीज़ है, वो काफ़ी स्ट्रिक्ट हो गई हैं। तो अगर आपने कुछ भी डमी इमेज लगाया तो वो शायद आपके अकाउंट को ब्लॉक भी कर सकता है। तो यहाँ पर इसको करने के बाद सेव चेंजेस पर क्लिक कर दीजिए, तो ये हमारी प्रोफाइल पिक्चर हो गई है। और अब हमें एक कवर इमेज लगाना है अपने अकाउंट के लिए, यहाँ पर तो add cover photo, select photo, इसी को हम लगा लेते हैं अभी के लिए। तो कुछ इस तरह से ही दिखेगा। तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं how to make content calendar for social media, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेव चेंज कर दीजिए और सेव चेंजेस करने के बाद अब आपकी ये दोनों चीज़ें सेट हो गई है। facebook account से रिलेटेड और क्या-क्या चीज़ें हम लोग कर सकते हैं इसके बारे में हम कभी अलग से वीडियो ज़रूर बनाएंगे आप लोगों के लिए, बट अभी इस जर्नी में इतना ही ज़रूरी था आपको जानना। अब हम नेक्स्ट वीडियोज़ में बात करेंगे कि कैसे आप अपने अकाउंट की मदद से Facebook page, Facebook business manager, Facebook ads manager बना सकते हैं और अपने बिजनेस का जो एक ऑनलाइन प्रेजेंस है फेसबुक पर वो क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, keep watching and keep learning. Thank you.